तो गाइज आज का इस वीडियो में आप जानेंगे YouTube पर सही तरीका से वीडियो कैसे upload किया जाता है, क्योंकि इस टॉपिक पर मैंने एक और वीडियो बनाया था YouTube पर video upload कैसे किया जाता है, लेकिन उसमें ढेर सारे हमारे सब्सक्राइबर लोग को भी प्रॉब्लम आ रहा था। कुछ तो बोल रहे थे मुझे वीडियो समझ में ही नहीं आया। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे YouTube पर सही तरीका से वीडियो कैसे upload करना है। गाइज सिंपल मेथड जो होता है YouTube पर video upload करना वह सभी को आता है, लेकिन सही तरीका क्या है? कहने का मतलब यह है कि आप वीडियो में टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन यह तीन चीज़ आप कैसे लगाते हो यह काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट करता है, क्योंकि सिंपल मेथड से video upload करना यह सभी को आता है। वीडियो यूट्यूब पर सही तरीका से कैसे upload करना है यह जानकारी आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्व रखता है। खासकर जो न्यू यूट्यूबर होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा परेशानी होता है टाइटल, टैग और डिस्क्रिप्शन लगाने में, जो आज की इस वीडियो में आपको फुल गाइड मिलेगा आप अपने चैनल पर सही तरीका से वीडियो आप कैसे upload करेंगे। हाय गाइज, मैं हूं आदर्श, आपको Adarsh kumar यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले अपना मैं यहाँ पर यूट्यूब एप्लीकेशन को मैं ओपन कर लेता हूँ। देन उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर जो न्यू जो यूट्यूबर होते हैं वो अधिकतर क्या गलती करते हैं video upload करने में, जो आपको आज की इस वीडियो में मिल जाएगा जानकारी कि न्यू यूट्यूबर कहाँ पर गलती करते हैं जिनके कारण उनका वीडियो जो है अधिक लोगों के पास पहुँच ही नहीं पाता है, जिनके कारण उनको व्यूज भी नहीं आ पाता है। तो गाइस सबसे पहले आपको अपना यूट्यूब ऐप को ओपन करना है, देन आपको प्लस वाले सिंबल पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको upload ए वीडियो पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। देन उसके बाद आपको अपने गैलरी से कोई एक वीडियो को लेना है, जो आपका वीडियो हो उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं कोई एक वीडियो ले लिया हूँ। देन उसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट करना है। सबसे ऊपर में एक नेक्स्ट का सिंबल मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर दो से तीन ऐसा ऑप्शन आएगा जो आपका वीडियो से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑप्शन जो आपका आएगा क्रिएट ए टाइटल का ऑप्शन आएगा। गाइज यह जो आप मेरा वीडियो स्क्रीन पर देख रहे हो यह ऑनलाइन से रिलेटेड मैंने यह वीडियो बनाया हूँ, जैसे कि ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं। तो यहाँ पर क्रिएट ए टाइटल में वह लिखना है जिस टॉपिक पर आप वीडियो बनाए हो। तो मेरा वीडियो है ऑनलाइन अर्न मनी, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ऑनलाइन ऑनलाइन अर्न मनी। उसके बाद यहाँ पर हम फ्रॉम एंड्रॉयड लगा देते हैं, एंड्रॉयड मोबाइल से पैसा कैसे कमाएं। तो यहाँ पर हम एंड्रॉयड गाइज हम लगा दिए हैं, तो यह मेरा टाइटल हो गया। उसके बाद यहाँ पर ऐड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या लगाना है, तो गाइज डिस्क्रिप्शन बॉक्स का मतलब होता है कि आप जो भी टॉपिक पर आप वीडियो बनाए हैं उसके बारे में आपको 200 वर्ड में यहाँ पर लिखना है। अधिकतर क्या करते हैं जो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ नहीं लिखते हैं, एक से दो लाइन लिख देते हैं बस उसे छोड़ देते हैं। यहाँ पर आपको अपने टॉपिक पर, जिस टॉपिक पर आप वीडियो बनाए हो उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर 200 वर्ड में लिखना है। जैसे मेरा वीडियो ऑनलाइन पर है तो हम यहाँ पर लिखेंगे online earn money from Android. उसके बाद यहाँ पर आपको स्पेस देना है, फिर आपको लिखना है ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं। यह भी मेरा टॉपिक से रिलेटेड है, कोई ये भी ना यूट्यूब पर सर्च मार सकता है कि online earn money from Android. कोई बंदे ये भी सर्च मार सकता है कि ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं, और कोई ये भी सर्च मार सकता है ऑनलाइन पैसा कमाने का तरीका। तो यहाँ पर, यहाँ पर हम लिख देते हैं ऑनलाइन पैसा कमा, कमाने, कमाने का तरीका। उसके बाद यहाँ पर कोई यह भी सर्च मार सकता है how to earn money in online. तो यहाँ पर हम लिख देते हैं how to earn money in online. तो गाइज अभी आप देख रहे हो कि यहाँ पर आपको कैसे लिखना है, आपको अपने टॉपिक से रिलेटेड जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे भरना है वह इसी तरीका से आपको भरना है, आपको 200 वर्ड में भरना है। फिलहाल वीडियो लंबा न हो, एग्जाम्पल के लिए हम आपको छोटा यहाँ पर वीडियो बनाकर बता रहे हैं, तो ऐसे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखना है। देन उसके बाद आपको नीचे में क्या करना है, आपको फेसबुक इंस्टाग्राम का लिंक दे देना है। जैसे आपको यहाँ पर लिखना है इंस्टाग्राम लिंक, उसके बाद आपको लगा देना है क्लिक here, क्लिक here, और नीचे में जो भी आपका लिंक है, सपोज कीजिए जो भी आपका लिंक है वो आपको नीचे में लगा देना है। ऐसे करके आपको फेसबुक का लिंक भी आपको नीचे में लगा देना है, क्योंकि जो भी आपका जो सब्सक्राइबर लोग होंगे वह आपका वीडियो देखेंगे तो हो सकता है कि आपका वह डिस्क्रिप्शन भी चेक करेंगे, ठीक ना। तो आप नीचे में आप जो है सो फेसबुक इंस्टाग्राम का आप लिंक जो है लगा सकते हैं। आप यहाँ पर कोई ऐप का भी लिंक आप दे सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उसके बाद गाइस यहाँ से आपको बैक आ जाना है और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे ऊपर में नेक्स्ट का सिंबल मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए। देन आपको यहाँ पर no it's made for kind पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। देन आपको upload का सिंबल सबसे ऊपर है, इस पर आप upload कीजिए।
तब आपका वीडियो जो है गाइज वह यहाँ पर अपलोडिंग में लाग चुका है, ठीक ना। आइए यहाँ पर देखते हैं। अभी आप देख रहे हो कि यहाँ पर वीडियो upload हो रहा है, छः परसेंटेज हुआ है। तो गाइज यहाँ पर जो अपलोडिंग होगा सौ परसेंटेज कंप्लीट, उससे पहले उससे पहले आपको एक काम कर देना है, ठीक ना। बहुत जल्दी से आपको फास्ट एक काम कर देना है। यह अधिकतर न्यू जो यूट्यूबर होते हैं वह यही गलती करते हैं जो नहीं करते हैं। आपको यहाँ पर टैग लगाना है, कीवर्ड लगाना है। तो चलिए यहाँ से मैं बैक आता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है, एक ऐप को आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। यह ऐप का नाम है वाई टी स्टूडियो। गाइज यह ऐप आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, नहीं तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ, आप उस पर भी क्लिक करके यह ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हो। बिल्कुल आसान है, प्ले स्टोर पर बिल्कुल फ्री में आप यूट्यूब का ही ऐप है। तो सिंपली हम चलिए वाई टी स्टूडियो ऐप को मैं ओपन कर लेता हूँ। गाइस जो भी वीडियो आप रिसेंटली में यूट्यूब से upload करोगे वह यह ऐप में ऑटोमेटिक यहाँ पर ले लेगा। जैसे अभी आप देख सकते हो कि online earn money from Android, मैं इस टॉपिक पर वीडियो बनाया हूँ, तो यह टॉपिक पर जो भी मेरा वीडियो है वह यह ऐप के अंदर में आ चुका है। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। देन आप इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद सबसे ऊपर में एक पेंसिल का सिंबल है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। देन उसके बाद नीचे में आप देखेंगे आपको यहाँ पर ऐड टैग का एक ऑप्शन मिलता है, तो आपको टैग में लगा देना है जो भी आपका वीडियो जिस भी चीज़ से रिलेटेड है। जैसे मेरा वीडियो रिलेटेड है ऑनलाइन अर्निंग पर, तो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ online earn money from Android. फिर से आपको वही लगाना है एंड्रॉयड, और उसके बाद आपको यहाँ पर कॉमा दे देना है। जब तक आप कॉमा नहीं देंगे आपका जो टैग है, आपका कीवर्ड जो है वह सपोर्ट नहीं करेगा आपका वीडियो में। तो चलिए यहाँ पर हम कॉमा लगा देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर यह जो है यह एक कीवर्ड बन गया, क्योंकि इसी से आपका वीडियो जो है वह सर्च में आता है, सर्च लिस्ट में आता है, इसलिए यह काफ़ी ज़्यादा महत्व रखता है आपका वीडियो में। उसके बाद सेकेंड कीवर्ड आपको लगाना है ऑनलाइन पैसा कैसे कमाए, ठीक ना। तो यहाँ पर हम लगा देते हैं ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं। उसके बाद फिर से यहाँ पर हम कॉमा देते हैं। तो गाइज इसी तरीका से आपको टैग में जो है ग्यारह टैग आपको लगाना है, ग्यारह टैग। जब आप ग्यारह टैग लगा देंगे उसके बाद आपका वीडियो जो है सो पब्लिश होने के लिए तैयार हो जाता है। तो सिंपली आपको सबसे ऊपर में सेव का ऑप्शन है, सेव पर क्लिक कीजिए, आपका वीडियो जो है वह यहाँ पर पब्लिश हो जाएगा। आपका कीवर्ड भी आपका वीडियो में लाग चुका है। उसके बाद आपका वीडियो पब्लिक के बीच में जाएगा। उसके बाद आपका जो रिस्पॉन्स है वीडियो पर वह काफ़ी अच्छा मिलेगा। तो गाइज ये यहाँ पर तरीका था सही मेथड से आप वीडियो कैसे upload करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो भाई लाइक करके ही जाना, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको यूट्यूब से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप मिस न कर पाओ। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।